तुलसी का पोधा लगबग सभी के घर में पाया जाता है। आईए तुलसी के पोधे को घर में लगाने से जुड़े कुछ नियमों के बारे में जानते हैं। तुलसी के पत्ते को चंद्रग्रहन, एकाजशी और रविवार के दिन नहीं तोड़ना चाहिए। जब आप अपवित्र हो तब भी इसे ना तोड़े वरना दोश लगता है। वास्तु शास्त्र की अनुसार तुलसी को जोड़े में लगाने से आपका सोभाग्य जागता है और घर में सुक सम्रद्धी आती है। तुलसी के पोधे को घर के दक्षिन भाग में लगाने से परहेज करना चाहिए। इससे वास्तु दोस उत्पन होता है। तुलसी का पोधा हमेशा उत्तर या फिर उत्तर पूर दिशा में लगाना चाहिए। इसे घर में सुक सम्रद्धी आती है। घर में तुलसी का पोधा है तो इसे कभी भी अंधेरे में नहीं रखना चाहिए। शाम होते ही तुलसी के पोधे के पास एक दिया जरूर जलाना चाहिए तूलसी के पोधे को हमेशा खुली जगय पर रखे तूलसी की सूखी पतियों को कभी फैके नहीं बलकि पती को धोकर तूलसी के पोधे की मिट्टी में ही डाल देना चाहिए तूलसी का पोधा जमीन में ना लगाए बलकि हमेशा गमले में लगाना चाहिए इस बात क खास ध्यान रखें कि तुलसी के पोदे के आसपास गंदगी ना हो तुलसी के पोदे को किसी भी काटेदार पोदे के साथ नहीं रखा जाना चाहिए कभी भी तुलसी के पत्तों को चाकू कैची या फिर नाखोन की मदद से नहीं तोड़ना चाहिए इसके लिए उंगलियों क का इस्तेमाल करना चाहिए और हलके हाथ से तोड़ना चाहिए सूरियास्त के बाद तुलसी का पत्ता कभी नहीं तोड़ना चाहिए बिनास्नान किये तुलसी के पत्ते को ना चुए और ना ही तोड़े पूजा में ऐसे पत्ते भगवान द्वारा स्विकार नहीं किये जाते तूलसी का पोधा लगाने के लिए गुरुवार का दिन सब से उत्तम माना जाता है जैमातादी अगर आपको ये जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को जादा से जादा लाइक और शेर कीजिए और आगे आने वाले वीडियो के लिए रामा हेल्दन वास्तु टिप्स चैनल के साथ बने रहे है वीडियो देखने के लिए आप सभी का दिल से धन्यवाद